हेलो बच्चों, nav bharti परिवार में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे class 12 कक्षा बारह का विषय political science, राजनीति विज्ञान। और राजनीति विज्ञान की जो आपकी पुस्तक है खंड ए, राजनीति विज्ञान की मूल अवधारणाएं, और आपकी पुस्तक की इकाई चार भारतीय राजनीति के उभरते आयाम का अध्याय चौथा, जिसका नाम है नव सामाजिक आंदोलन। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं हमारा अध्याय नव सामाजिक आंदोलन। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि नव सामाजिक आंदोलन होते क्या हैं, इसका अर्थ क्या है। तो सामाजिक आंदोलन वस्तुतः एक ऐसा लचीला शब्द है। लचीला क्या होता है बच्चों? जो कि आ, आ, बदल जाता है या फिर जिसके मायने बदल जाते हैं, अर्थ बदल जाता है। तो सामाजिक आंदोलन वस्तुतः एक ऐसा लचीला शब्द है जिसका संबंध समाज के उन समस्त सामाजिक हितों, समूहों और प्रयासों से है। यानी कि किससे किससे संबंध है इसका? समाज के उन सामाजिक हितों, समूहों और प्रयासों से है जो सामान्यतः प्रतिनिधात्मक निधात्मक लोकतंत्र में प्रतिनिधित्व से वंचित रह जाते हैं। यह एक सामाज, साम, सामूहिक सामाजिक क्रिया है, यानी कि किसी एक व्यक्ति की क्रिया नहीं है, सामूहिक क्रिया, सामूहिक सामाजिक क्रिया है जिसका उद्देश्य वंचित समूहों के हितों से रक्षा करना, उनका संवर्धन करना है। सामाजिक आंदोलन लोकतांत्रिक प्रक्रिया का गैर परंपरागत परंतु सक्रिय सहभागी है जो राज्य के कल्याणकारी प्रयासों का पूरक है। सामाजिक आंदोलन आंदोलनों के पूर्व सामाजिक समूहों और वर्गों के हितों को परंपरावादी संस्थानों संस्थाओं के माध्यम से ही नागरिक वर्ग प्राप्त करने की कोशिश करता है। अब हम देखेंगे बच्चों कि सामाजिक आंदोलनों को किस प्रकार किस किन श्रेणियों में बांटा गया है। तो सामाजिक आंदोलनों का श्रेणी विभाजन की इसे किस श्रेणी में बांटा गया है और कितनी श्रेणियां हैं। तो इसे चार श्रेणियों में बांटा गया है। पहला है क्रांतिकारी, दूसरा है सुधारवादी, तीसरा है उपचारवादी और चौथा है वैकल्पिक। तो चलिए बच्चों देखते हैं कि क्रांतिकारी में कौन कौन से आते हैं और ये किस प्रकार का किस प्रकार के आंदोलन होते हैं। तो क्रांतिकारी सामाजिक आंदोलन प्रचलित सामाजिक संस्थाओं और व्यवस्थाओं में आमूल परिवर्तन के पक्षधर होते हैं, जैसे नक्सलवादी आंदोलन, वामपंथी आंदोलन आंदोलन इत्यादि। दूसरा है सुधारवादी। तो सुधारवादी आंदोलन प्रचलित असमानताओं, असमानताएं क्या होती है उनमें जो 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 उनमें जो विभिन्नताएं हैं या जो जिस पर जिसके कारण वो अलग है, जैसे आय में वे हैं, अमीर है, वरी गरीब है, उनमें वर्ग में या किसी जाति से अलग है या किसी वर्ग से, तो क्या होते हैं उनमें किसी भी प्रकार की जो असमानताएं हैं, जो अलगाव है, सामाजिक समस्याओं के धीरे धीरे सुधार के हिमायती होते हैं। इसके लिए सामान्यतः सा, संवैधानिक संसदीय परंपराओं का सहारा सहारा लिया जाता है। अधिकांश गैर सरकारी संगठन इसी श्रेणी में आते हैं। उपचारवादी उपचारवादी आंदोलन किसी एक व्यक्ति विशेष या समस्या पर केंद्रित होते हैं और उस विशेष सम, समस्या से मुक्ति दिलाने के प्रयासरत प्रयासरत होते हैं। उपचारवादी आंदोलन क्या होते हैं? किसी एक व्यक्ति या किसी एक विशेष सम, समस्या से संबंधित होते हैं और ये आंदोलन का उद्देश्य क्या होता है, किसके लिए क्या प्रयास रहते हैं इसके कि उसे मतलब जो व्यक्ति है या जो जो एक विशेष समस्या है वो समाप्त हो जाए या उसे मुक्ति दिलाने के लिए ये उपचारवादी आंदोलन जो होते हैं वो प्रयासरत होते हैं। वैकल्पिक आंदोलन वैकल्पिक आंदोलन क्या होते हैं? वैकल्पिक आंदोलन संपूर्ण सामाजिक सांस्कृतिक व्यवस्था में बदलाव लाकर एक एक अलग विकल्प स्थापित करने की बात करते हैं। इसमें सामाजिक मूल्यों में बदलाव भी शामिल हो, होता है, जैसे नारीवादी आंदोलन। इस प्रकार सामाजिक आंदोलन एक नई व्यवस्था अथवा पुराने व्यवस्था में परिवर्तन के लिए सचेतन, सामूहिक और संगठित मानव प्रयास है। अब हम देखेंगे बच्चों की नवीन सामाजिक आंदोलन क्या है। तो देखते हैं नवीन सामाजिक आंदोलन। लेकिन जब पश्चिम में रेडिकल नारीवाद, पर्यावरण संरक्षण, अफ्रो अमेरिकी समूह के नागरिक अधिकार, आणविक निरस्त्रीकरण आदि मुद्दों पर आंदोलन संगठित हुए तो इनकी वर्ग केंद्रितता को चुनौती दी गई। तदनुसार नव सामाजिक आंदोलन विचार विचारधारात्मक विविधता पर आधारित मुद्दा केंद्रित आंदोलन होते हैं, जो दलगत राजनीति से अपनी तटस्थता को रेखांकित करते हैं। नवीन सामाजिक आंदोलनों आंदोलनों में प्रमुख रूप से निम्नलिखित समूह की चर्चा आवश्यक होती है। पहला है कृषक अधिकार आंदोलन। इसमें क्या होता है कि जो कृषक होते हैं, जो किसान होते हैं, उनके अधिकारों को ध्यान में रखा जाता है और उनके हितों की रक्षा करने के लिए आंदोलन होते हैं। अंध औद्योगिकरण, यानी कि अंधे औद्योगिकरण चल रहा है, लोग मतलब उद्योगों के लिए क्या कर रहे हैं, कृषि ज़मीन, कृषि भूमि का उपयोग कर रहे हैं, जिससे कृषि है वो पिछड़ती जा रही है। तो अंध औद्योगिकीकरण उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद प्रारंभ हुए। पूंजीवादी और वैश्वीकरण के पश्चात, पूंजीवादी क्या होता है बच्चों, जहाँ पर जो आ, जो निजी लोग होते हैं उनका अधिक स्वामित्व होता है या वो उनका आधिपत्य होता है, तो वो क्या होती है, पूंजीवादी। और वैश्वीकरण यानी कि विश्व के एकीकरण के पश्चात इसके बाद में भारतीय कृषकों को कृषकों विशेष रूप से लघु कृषकों यानी कि छोटे जो किसान हैं, छोटे किसान हैं, उनके हितों की रक्षा के लिए आंदोलन होते रहे हैं, यानी कि हमेशा से ये आंदोलन होते रहे हैं किसानों के, छोटे किसानों की रक्षा के लिए या फिर उनके हितों की रक्षा के लिए। इनका उद्देश्य मुख्य रूप से वैश्वीकरण और निजीकरण के दौर में मुक्त बाजार व्यवस्था में भारतीय हितों की रक्षा करना है। दूसरा है श्रमिक आंदोलन।
परंपरावादी श्रमिक आंदोलन जो मुख्यतः वामपंथी वामपंथी समूह तक केंद्रित था, ने मुख्यतः औद्योगिक प्रतिष्ठानों और सरकारों से स्वयं को सामूहिक सौदेबाजी तक सीमित कर लिया था। इनके विपरीत उदारीकरण, वैश्वीकरण के इस नवीन युग में सेवा क्षेत्र और औद्योगिक क्षेत्र के श्रमिकों के हितों को सुरक्षित करने के लिए कई श्रमिक समूह सक्रिय हो गए, जैसे छत्ती छत्तीसगढ़ मुक्ति मोर्चा। महिला सशक्तिकरण आंदोलन, भारत में महिला आंदोलन का विकास उपनिवेशवाद विरोधी राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान हुआ। महिला कल्याण तथा महिला विकास के चरणों के बाद 80 के दशक में महिला सशक्तिकरण का दौर नव सामाजिक आंदोलनों की देन है। तदनुसार यह मांग की गई कि सहभागिता, प्रतिनिधित्व एवं निर्णय प्रक्रिया में प्रभावशाली भूमिका के माध्यम से महिला को सामाजिक व्यवस्था में अपनी समुचित परिस्थिति अर्जित करनी है। यानी कि क्या कि महिला को भी अपनी स्थिति हो, वो निर्णय प्रक्रिया जो भी है, निर्णय प्रक्रिया प्रतिनिधित्व में अपनी जो समुचित यानी कि जो उचित स्थिति है वो प्राप्त करनी है। और जो रूढ़िवादी जो पितृसत्ता को चुनौती देते हुए महिला आंदोलनों ने अपने परिवार से लेकर अर्थव्यवस्था और राज्य के जेंडर संवेदीकरण का अभियान चलाया। यानी औरतों, औरत जात जो होती है, महिलाएं जो होती है, उनको मर्दों के बराबर या पुरुषों के बराबर स्थान दिलाने के लिए ये आंदोलन चलाए जाते हैं, चलाए जाते हैं, चलाए गए हैं। और मतलब इसमें क्या हुआ है, पितृसत्ता को चुनौती दी है। पितृसत्ता क्या होती है, जिसमें कि पुरुष जाति का आधिपत्य होता है, जैसे दादा का, फिर बेटे का, फिर उस दादा का, फिर उस पिताजी का, फिर बेटे का, फिर पोते का। तो उसमें क्या होता है, पुत्र मतलब पितृसत्ता होती है, उसको चुनौती दी हुई इन आंदोलनों ने आंदोलनों ने। विकास के दुष्परिणामों के विरुद्ध विरुद्ध आंदोलन, यानी विकास तो हुए हैं लेकिन उनके दुष्परिणाम भी हुए हैं कि जैसे कई विकास हो गए लेकिन उनसे हानि भी बहुत हुई है, तो उनके विरुद्ध भी आंदोलन चले हैं। यद्यपि विकास एक अनिवार्य है और विकास अनिवार्य है यानी कि आवश्यक है और सतत चलने वाली प्रक्रिया है, यानी कि जो विकास है वो आवश्यक भी है, अनिवार्य भी है और सतत चलने वाली प्रक्रिया यानी कि हमेशा चलने वाली, निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। परंतु इसके कुछ दुष्परिणाम भी सामने आए हैं। लेकिन इससे क्या हुआ है कि इसके बहुत सारे लाभ तो हैं लेकिन बहुत सारी हानियां भी सामने आई हैं। नदियों पर बांधों के कारण विस्थापन हो गया है, यानी नदियों पर बांध बन गए हैं तो उनके कारण क्या हुआ, उनका विस्थापन हो गया है नदियों का। नदी जल विवाद हो गए हैं, सड़क एवं अन्य परियोजनाओं से विस्थापन हो गया है। और सबसे ज़्यादा क्या हुआ है, पर्यावरण क्षरण हो रहा है। जैसे कई कल कारखाने तो खुल गए हैं, लोगों को रोजगार तो मिल गया है, लेकिन उससे क्या हुआ है, पर्यावरण बहुत ज़्यादा प्रदूषित हो रहा है। जो पक्षी वगैरह हो तो उनकी जाने जा रही है। कई कई जगहों पर तो लोगों का, मानव जाति का रहना ही दूभर हो गया है। इतनी बुरी तरीके से वहाँ पर पर्यावरण क्षरण हो चुका है या हो रहा है। इस क्षेत्र के नव सामाजिक आंदोलनों ने आंदोलनों ने विकास की पर्यावरणीय आशंकाओं पर भी ध्यान केंद्रित किया है। इसी संदर्भ में अनंत विकास की धारणा को चुनौती देकर संपोषणीय विकास के लिए गोलबंदी की गई। तो बच्चों, आज हमने पढ़ा है हमारा अध्याय नव सामाजिक आंदोलन। अगले वीडियो में मिलते हैं बच्चों अगले चैप्टर के साथ। तब तक के लिए थैंक यू.